हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो आर यूट्यूब चैनल सुविचार कोश दोस्तों सुबह का टाइम किसी भी काम की शुरुवात करने के लिए गोल्डन टाइम होता है सुबह हम एनर्जी के साथ काम पूरा कर सकते हैं दोस्तों लाइफ में सकसेस सभी होना चाते हैं सकसेसफल बढ़ने के लिए सुबह जल्दी उठना बहुत जरूरी होता है अब क्योशन आता है कि सुबह जल्दी उठा कैसे जाए हम में से ज़्यादातर लोगों ने कभी न कभी ये कोशिश जरूर की होगी कि रोज सुबह जल्दी उठा जाए हो सकता है आप मेंसे कुछ लोग काम्याब भी हुए हो पर अगर मैजोरिटी की बात की जाए तो ऐसी आदत डालने में सफल हम नहीं हो पाते हैं लेकिन आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसे मैजिकल ट्रिक्स या टिप्स बताएंगे जिससे आप सुबह जल्दी उठने की आदत अपना पाएंगे तो आईए जानते हूं ट्रिक्स को अलारम घड़ी को कुछ दूरी पर रखे जी हाँ दोस्तों हम अलारम हमारे मोबाइल में ही अकसर लगाते हैं और मोबाइल को तकिये के नीचे रखते हैं आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है आपको आपकी अलारम क्लॉक को अपने बैट से कुछ दूरी पर रखना है इससे फाइदा यह होगा कि जब अलारम बजेगा तो आपको इसे बंद करने के लिए बैट से उठकर कुछ दूरी पर जाना होगा इससे आपकी नीच उड़ जाएगी और आप जग जाएगी दोस्तो हमें सुबह उठकर क्या करना है यह आप पहले ही तै कर ले ताकि सुबह जब आपकी नीच खुले तब आप फ्रेश मैंड से उस काम को स्टार्ट कर सके दोस्तो अकसर यह होता है कि अगर हमने पहले डिसाइड नहीं किया है कि हमें सुबह जल्दी उठकर क्या करना है तो हम सुबह यह सोचते रह जाते हैं कि मैं जल्दी उठकर क्या करूं और हम वापस सो जाते हैं इसलिए हमें कल क्या करना है यह है आज ही तै कर लेना चाहिए दोस्तों आप रात को कुछ ऐसा काम करके सोएं जिसे सुभा आपको जल्दी उठके उसे चैक करने का मन हो For example, अगर आपको किसी लड़की या लड़की से चैट करना अच्छा लगता है तो आप उससे चैट करना स्टार्ट करें नाइट में उससे चैट करना स्टार्ट करें और थोड़ी देर बाद कोई काम की बाद पूछ के बिना बाय बोले ही सो जाएं जिससे सुबर जैसे ही अलारम बजेगा आपको उस चैट के बारे में याद आएगा और आप वो चैट पढ़ेंगे जिससे आपकी नीन खुल जाएगी और आप जग जाएंगे इस ट्रिक का मुझे बहुत एक्सपीरियंस है दोस्तो मैं रोज रात को हमारे चैनल सुविचार कोश के सब्सक्राइबर देख कर सोती हूँ तो जैसे ही अलारम बचता है मुझे चैनल के सब्सक्राइबर देखने की इच्छा होती है कि चलो देख लूँ कितने सब्स्क्राइबर बड़े और कितने लोगों ने हमारे वीडियो को लाइक किया और शेयर किया इसके कारण मेरी नीन तूट जाती है और मैं उठ जाती हूँ दोस्ता इस चीज को आप सिर्फ चैट से ही नहीं उस किसी भी चीज से जोड सकते हैं जिसे सुबह उठ कर आपको करने की इच्छा हो दोस्ता नाइट में सोने से पहले धे सारा पानी पिए जितना आप पी सकते हैं जादा से जादा पानी पिए इससे होगा यूँ कि जैसे ही अलायम बजेगा आपको वाश्रूम जरूर से जाना पड़ेगा और आपकी नीन उड़ जाएगी इससे एक फायदा और होगा पानी हमारे डाइडेस्टर सिस्टम को स्ट्रॉंग बनाता है और हमें हेल्दी बनाता है और दोस्तो वैसे भी पानी हमारी हेल्थ के लिए अमृत के समान है इसलिए धेर सारा पानी पिए और रात में सोने से पहले तो जरूर से पिए 5. सुभ़ उठने का एक समय निश्चित कर ले दोस्ता अधिकान्ष लोग करती यह हैं कि वे जोश में आकर रात को जल्दी सोने का और सुभ़ जल्दी उठने की प्लानिंग बनाते हैं और उनकी प्लानिंग दो दिन के अंदर ही बेकार चली जाती है आपने यह सुना होगा कि जल्दी सोएं और जल्दी उठें यह नियम पूरी तरह से सही नहीं है बलकि आप रात को सोने का कोई नियम न बनाएं लेकिन सुभ़ उठने का एक टाइम निश्चित कर ले अगर आपने सुभ़ 5 बजे उठना हो या फिर 6 बजे उठना हो तो आप इस समय पर उठने के लिए अपने माइंड को पूरी तरह से सेट कर ले तो फ्रेंड्स ये तो थे कुछ magical tricks जिनकी मदद से आप सुभ़ जल्दी उठ सकते हैं और अगर आप किसी भी आदत को repeatedly 21 days तक करेंगे तो वो आपकी habit बन जाएगी I hope इन tricks की help से आप सुभ़ जल्दी उठने के आदत डाल सकें और दोस्तों अंत में मैं आपको यही कहूंगी कि कोई भी काम पूरी dedication के साथ किया जाए तो उसमें success जरून मिलती है तो कल से ही आप पूरी dedication के साथ इन tricks को अपनाएं और अपनी life में change लाएं तो दोस्तों like करें अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा हो तो share करें अपने friends and family के साथ और subscribe करें हमारे channel सुभचार कोश को जिससे ऐसे अच्छे वीडियो के update आपको easily मिलती रहे थैंक यू